आप सभी का स्वागत है एटीएम सवाल के इस वीडियो में, जो कि रक्षाबंधन का स्पेशल एटीएम सवाल है। इस सवाल के अंदर भाई क्या बात होने वाली है, इस सवाल के अंदर बात होने वाली है बहुत ही इंपॉर्टेंट एटीएम सवाल की। एटीएम सवाल होते क्या है? एटीएम सवाल वो सवाल होते हैं भाई जिन सवालों में बच्चा अक्सर उलझ जाता है, उसे पता है आंसर, उसे सब कुछ पता है, बस वो रियलिटी और जो हमारे एजम्पशंस हैं, जो हमारी physics के कॉन्सेप्ट हैं, उनको मैच नहीं कर पाता, इसलिए वो हमेशा गलत आंसर दे देता है और इसी वजह से इसी वजह से इसी वजह से उसके क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। तो यहाँ पर इस वीडियोस की पूरी की पूरी सीरीज चलाई जा रही है मेरे द्वारा, जहां पर हम रियलाइज कराते हैं कि भाई ये इस तरह के एटीएम सवाल हैं। एटीएम का मतलब होता है आओ तुक्का मारे सवाल। इसमें आपको तुक्का नहीं मारना, ये आपसे खुद बोलते हैं आओ तुक्का मार दो, और फिर आपका आंसर गलत करवा देते हैं। तो इन्हीं सवाल को पहचानना हम सीख रहे हैं। हर सीरीज में, हर वीडियो में हम पहले एक सस्ता सवाल देखते हैं जो कॉन्सेप्ट को आपको याद दिलाने की कोशिश करता है। ठीक है, तो यहां पर पूछ लिया गया कि भाई एक बोट है, स्विमिंग पूल में तैर रही है, डेड पूल नहीं है, स्विमिंग पूल है, स्विमिंग पूल में बोट तैर रही है। कितना गंदा जोक मार रहा है। तो यहां पे देखो भैया कि यहां स्विमिंग पूल के अंदर बोट तैर रही है। हमसे पूछा गया the direction of force on water due to boat, direction of force on water due to boat. तो किस डायरेक्शन में होगा? ऊपर होगा, नीचे होगा, इधर होगा, इधर होगा। काफी सस्ता सवाल है, सोच लीजिए एक बार। फोर थ्री टू वन। अगर नहीं सोचा तो पॉज करके सोचिए। अब यहां पर मैं आंसर बताने जा रहा हूं कि भैया देखिए यहां पर ये बोट है और बोट के ऊपर की तरफ क्या लग रहा होगा? बॉयंट फोर्स लग रहा होगा। बोट में ऊपर की तरफ क्या लगेगा? Buoyant force. नीचे की तरफ क्या लगेगा भैया? वेट, बोट का वेट। पर ये बॉयंट फोर्स किसने लगाया? पानी ने बोट पे लगाया। तो बोट ने भी तो पानी के ऊपर कोई ना कोई, इस स्विमिंग पूल का जो पानी है जिसके अंदर बोट यहां पर बैठे हुई थी इस तरह से, तो इस पानी पर भी तो कुछ ना कुछ फोर्स ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ आया होगा। तो बोट ने एक्शन रिएक्शन पेयर के तहत जितना फोर्स ऊपर लगा पानी ने बोट पे लगाया, उतना ही बोट ने पानी पे नीचे की डायरेक्शन में लगा दिया होगा। हिसाब किताब खत्म, सॉर्टेड बेटा। तो बोट पानी पे किस तरफ, किस डायरेक्शन में फोर्स लगा रही है? नीचे की डायरेक्शन में, है ना। अब यहां से हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपको काफी सोच समझ के चलना है। देखिए पूरा की पूरा स्विमिंग पूल है, है ना? आपको अच्छे से समझना है, पूरा स्विमिंग पूल है, उसको मैंने एक वेइंग मशीन के ऊपर रख दिया। अब इस पूरे स्विमिंग पूल का जो वजन है वेइंग मशीन में निकल करके आ रहा है, कितना निकल करके आ रहा है? ये निकल करके आ रहा है डब्ल्यू वन। अच्छे से सोचिएगा, पॉज करके भले ही सोचिएगा। यहां पर देखिए केस वन में पूरा की पूरा स्विमिंग पूल, इसे वेइंग मशीन पे एक वजन तोलने वाली मशीन पे रख दिया है, तो इसका वेट जो निकल करके आ रहा है वो डब्ल्यू वन निकल करके, सॉर्टेड है। अगर मैंने इस पूरे की पूरी वेइंग मशीन में जहां पर W one already swimming pool रखा हुआ है उसमें मैंने एक बोट डाल दी, तो अब बताइए कि भैया इसका वजन वेइंग मशीन कितना रीड करेगी? क्लियर है? वेइंग मशीन कितना रीड करेगी? क्या डब्ल्यू वन रीड करेगी, क्या डब्ल्यू टू रीड करेगी? पूरा पानी का जो स्विमिंग पूल का वजन है वो डब्ल्यू वन है। तो यहां पर बोट के अंदर भाई डब्ल्यू वन वाले के अंदर हमने एक बोट डाल दी और ये बोट का वजन डब्ल्यू टू है।
तो आप बताइए, बेसिक बहुत सिंपल क्वेश्चन है अगर आप सीधा सोचे तो, पर यहां पर W1 W2, ठीक है, W1 major करेगी ये वाली वेइंग मशीन, ये वाली वेइंग मशीन W2 major करेगी, W1 plus W2 measure करेगी, W1 minus W2। अच्छे से सोचिए, फाइव फोर, पॉज कर लीजिए, थ्री टू वन गो। हमारे पास भाई सीधा सीधा इसका आंसर आ चुका है कि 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 W1 plus W2 हमारा आंसर होने वाला है भाई। अब W1 plus W2 क्यों आंसर होगा भाई? क्योंकि देखिए ना इसका वजन कितना है, W1 है। आप इसमें कोई भी वजन ऐड कर दोगे तो वो कितना हो जाएगा बोलो, जल्दी बताइए। तो चीकू भैया इसमें तो नीचे की तरफ है ना mg लग रहा है, तो उसको तो बेटा इधर इस फोर्स ने बैलेंस कर दिया ना, तो इसका तो वजन नहीं आना चाहिए ना। हाँ हाँ नहीं आना चाहिए। तो फिर जब आप रसगुल्ला लेने जाते हो, इसलिए तो रक्षाबंधन स्पेशल है, जब मम्मी बोलेगी जा बेटा बहन तुझे मिठाई खिलाएगी राखी बांधने के बाद रक्षाबंधन के लिए रसगुल्ला ले आ, तो आप दुकानदार से जाकर के क्यों नहीं बोलते कि मुझे सिर्फ रस भर दीजिए, उसका वजन कितना होगा मैं उसके आपको पैसे दे दूंगा। और जब आप इसमें से रसगुल्ला डालेंगे, जब आप इसमें से रसगुल्ला डालेंगे तो वजन बढ़ेगा ही नहीं, <laughs> डब्ल्यू वन ही रहना चाहिए। कुछ लोग ऐसे भी आएंगे, हैं, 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 रसगुल्ले वाली दुकान पर रसगुल्ला डालेंगे तो वजन नहीं बढ़ेगा। अरे क्यों नहीं बढ़ेगा? जितने रसगुल्ले डालोगे उतना टोटल यहां पर वजन बढ़ता चला जाएगा। ओके गाइस, तो यहां पर जो भी आप वेट ऐड कर रहे हैं वो वेट यहां पर काउंट होगा। तो पहले डब्ल्यू वन था, तो अगर आपने डब्ल्यू टू वेट की नाव को इसके अंदर डाला या बोट को इसके अंदर डाला, तो यहां का जब वेइंग मशीन की रीडिंग होगी वो W one plus W two आएगी। I hope आप लोगों के सवाल में बहुत मजा आया होगा। ऐसी सीरीज अगर आपको कंटिन्यू चाहिए तो जरूर कमेंट करके जाइए, मुझे बहुत अच्छा लगता है यार, मैं literally very excited to create this type of video. अपने दोस्तों से शेयर करिए, बताइए कि एक प्राणी है जो मस्ती कर करके इस तरह के वीडियो बनाता है। ऐसी ही मैं पढ़ाई भी करवाता हूं, मैं सारे लेक्चर इसी तरह के लेता हूं, ठीक है। अगर आप आ, हमारे साथ यूट्यूब पर जुड़ना चाहते हैं तो यूट्यूब पर हमारी सीरीज चल रही है। अगर आप हमारे बैच में ज्वाइन होना चाहते हैं तो भाई ये ऑफर आज रात को खत्म हो रहा है। ये ऑफर की बहुत ही सिंपल सी बात यह है कि ये ऑफर आपको फोर ट्रिपल नाइन में 2025 के लिए प्रिपेयर करता है। अगर आप 2026 के हैं तो भी ये ऑफर वैलिड है। इसी प्राइस में आप अपनी इलेवेंथ क्लास कंप्लीट कर सकते हैं। दो साल का Subscription लेना चाहते हैं तो इसी प्राइस में दो साल का Subscription ले सकते हैं। आपको सिर्फ यूज करना होगा कोड ANUP, okay. और अगर आप इसके अलावा यूट्यूब पे भी पढ़ना चाहते हैं तो यूट्यूब पे भी लाइव क्लासेस की सीरीज चल रही है for eleventh and twelfth both. Okay guys, यहां पर जो आपका बैच है वो Phoenix Pro Batch है अगर आप ड्रॉपर हैं तो। और Phoenix Pro Batch में बहुत सारे फीचर हैं, आपको स्पेशल रैंकर्स बैच मिल जाएगा, मेंटरशिप एजुकेटर्स की मिलेगी, इसके साथ साथ गाइडेंस उनकी भी मिलेगी जो neet के ऑलरेडी टॉपर्स रह चुके हैं, जो आप जगह जगह पर देखते हैं वही टॉपर्स आपको गाइड करने वाले हैं। इनफैक्ट हमारा जो ग्रुप है ANUP, जब आप इस कोड को यूज करोगे तो आपको ना मेंटरशिप में ऐड करूंगा मैं, अपने मेंटरशिप में, जहां आप मुझसे बात कर पाएंगे।
और मेरे बहुत सारे मेंटर्स हैं जो आपके physics के डाउट सॉल्व करेंगे, वो आई आई टीएंस हैं, जो आपके, अ, केमिस्ट्री बायो के डाउट सॉल्व करेंगे वो मेडिकल इंजी-, अ, मेडिकल कॉलेजेस से हैं, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस से पास आउट, ठीक है। तो वो वाले लोग हमेशा आपके पास अवेलेबल रहेंगे, उनके कॉन्टैक्ट्स आप लोगों को शेयर किए जाएंगे अगर आप ANUP कोड यूज करते हैं। इसके अलावा जितना प्राइस का आप कोर्स खरीद रहे हो उससे ज्यादा प्राइस का मैं आपको मटेरियल मेंटरशिप ग्रुप में देने वाला हूँ, ठीक है गाइज। इसके बाद अनअकैडमी प्रो एक फीचर है जिसमें आप ऑनलाइन और offline साथ पढ़ सकते हैं। तो अगर आपको लगता है नहीं मुझे ऑनलाइन और offline दोनों साथ पढ़ना है, तो अनअकैडमी प्रो के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि इसमें आप offline जा करके अनअकैडमी के offline सेंटर पूरे इंडिया में आप वहां विजिट करके आप डाउट सॉल्विंग ले सकते हैं offline में, आप टेस्ट दे सकते हैं offline में, और आप रिवीजन जो क्लासेस होंगी आखिरी की वो offline में दे सकते हैं। क्लियर है guys? I hope you have understood everything, I hope you have like the video. जरूर लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, और अगर किसी शेयर कर सकें तो I will be very happy. Thank you so much.